आज हम बनाने जा रहे हैं इमर्ती बिल्कुल जैसे हलवाई बनाते हैं उसी स्टाइल में बिल्कुल उसी तरीके से बनाएंगे तो हमने यहां पर यह एक कप उड़त की डाल लिए जिसे हमने अच्छे से द्धू के भीगा दिया है आप तीन चार घंटे पांच घंटे से आर यहां है फूट कलर रेड औरेंज कलर कहते हैं इसे डालने से कलर बहुत अच्छा आता है साथी में हमने जितनी उड़त की डाल लिए उसके दो गुना चीनी यहने कि शकर ली है और इसमें हम दो कप शकर है तो देड़ कप पानी डाल के इसकी एक तार की चाशनी बना लेते हैं टो सबसे पहले हम चाशनी के लिए इसे चाशनी चड़ा देते हैं और आधका दाल को भी पीच लेते है फिर मिलते है आपसे चाशनी के लिए पैन लिया है इसमी तार कह जिना डाल ने चीनी लिए है इसका डेर गुना पानी च्छी के पानी डालें को र यादा कपानी तो इसे वलने के रख देते हैं हम तो योड़त की दाल मैंने पीस के तयार कर लिए है अब हम इसे एक बड़े बरतन में निकाल लेते हैं अब हम इसमें फूट कलर डाल देंगे दो पिंच टाले और इसे अच्छे से फेटेंगे बिल्कुल हलका होने तक हमने इसे फेटना है दायरेक्शन एक ही रखें आप वैसे ही जैसे के हम दही बड़ो के लिए दाल पीस के इस तरह से फेटना है इसे तो यह देखिए दाल को हमने बहुत अच्छे से फेट लिया और यह लाइट हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे मेदा बहुत सारे लोग मेदा नहीं डालत हैं लेकिन मेदा डालने से यह काफे अच्छी सी हो जाती क्रिस्प हो जाती है क्योंकि झालो मेदे से बहुत बड़ी आसा कृंच आता है कि भी थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हैं इसमें मेदा कैसरा मेदा ढ़ते हूं पिर हम इसे खुब फेटेंगे यह तैयार हो चुका है इतना लाइट है अब में इसे 10 मिनुट के ढ़के अलग रख देती हूँ इधर हमारी चाशनी तैयार हो रही है हमने इसे उबलने के लिए रख दिया था इसमें डाल देते हैं तकरीब एक टीस्पून के करी निम्बु का रस इससे दो काम होंगे कि जो अजनी मेल होता अजनी नियुट जाएगा और जो सकर है उसकी चाशनी बनाते हैं तो जम जाती है वह भी नई जबें है हमें इसकी पत्ली चाशनी बनाना है सिर्फ एक तारटी चीनी अच्छ अच्छ से घुल चुकी है कि जेतासी इसमें जाधा मेल नहीं है अब मैं डाल यह अफिशनल है लेकिन आप डालेंगे तो कलर बहुत अच्छा आएगा और आप चाहें तो थोड़ी सी केसर डालें इसमें मैं यहां पर चाशनी कम बना रहे हूं वेसे तक्रीबन इसमें आधा किलो चीनी यहनी 500 ग्राम चीनी जाती चाशनी बनाने में इतने जब हम इमर्ती बनाएंगे तो लेकिन मैं इसका बेटर उठा के रख दूंगी बाकी का तो चाशनी हमारी हो चुकी है इसे चेक कर लेते हैं सिफ हमें इसी चिप-चिपी सी चाशनी चाहिए यह थोड़ा रखने के बाद में और गाड़ी हो जाएगी निबू के बीच जो गिर गए थे वो निकाल दी है और गेस की फ्लेप आफ कर देते हैं इसे रख देते एंडे में वे इदर हमने एक फ्राइपन लिया है और इसमें घी गरम होने के लिए यह थे आप चाहे तो आफ चाहे हैसे टेल में भी बना सकते है यह डेसी भरना सकते है बना सकते है पो पल्लकुल मैंने शीलो फलेम के रखा था ज़ित जानी आप यह देख स कर दो ज़ यह ए बढूने यह यह दोनों नहीं हो आप डगुत की थेली जो आती है उसे ले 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 तो में इन दोनों में से पहले बाटल का यूस करूंगी हमको इसका प्राइटा तीक चाहिये बहुत पतला नहीं बाटल को आप देख सकते हैं अब हम इसकी केप लगा देते हैं कि अधिक हमारा अच्छा गरम हो चुका है हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं थोड़ा सा डालें आप अब से ऐसा ही चाहिए हमें हलका गरम अब हमने क्या करना है कि इसके फ्लेम पर ही रखें और इस तरह प्रेस करते हुए इसके उपर हम बनाएंगे इसको घी में डूपे होना जरूरी है जारे में जो वह तेल होना जरूरी है अब हमने इस तरह चोटे चोटे सर्कल बनाते जाना है यह आपका इमर्दी का शेफ आजाएगा और अपकी इमर्दी परफेक्ट बनेगी बिल्कुल हलवाई की जैसी यह देखिए डिजाइन बिल्कुल वैसा ही आएगा जैसा की आपको चाहिए थोड़ी दर हम इसको जारे पर रखेंगे इस तरह घी में हुमा लेंगे फिर यह खुद बखुद छोड़ देगा इसे यह आप इसको इस तरह हिलाते रहें यह देखिए यह छोड़ गई इसी तरह हम दूसर दो सरकल ले ले आँ उसके बाद इस तरह चोटे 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 सरकल बनाए एक दो बार करने से आपको प्रेक्टिस हो जाएगी और आप बहुत आसानी से बना सकते हैं फिर हम कुछ दर इसको इसी तरह भुमाएंगे घी में गेस की फिलिम आपने स्लो पे रखना है घी बह लेंगे अलाकि हलवाई डारिक्ट कड़ाई में बनाते हैं वह इस तरह जारे में एक एक नहीं बनाते हैं वह बहुत फास्ट बनाते हैं लेकिन हम लोग जो घर में बनाते हैं तो उतना फास्ट नहीं बना सकते हैं इतनी बड़े कड़ाई वगेरा भी हमरे रपस नहीं होत इस तरह करें आप जगा थी तो मैंने एक और डाल दी है इस समय में गेस की फिम थोड़ी सी बढ़ा दी है ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो सके बहुत जादा स्लो फ्लेम रखेंगे हम यह काफी घी या तेल सोख लेंगे जिसमें भी आप बना रहे होंगे और उतना मज़ा नह तो देखिए कलर बहुत ही अच्छा आ चुका है तो अब हम इनने निकाल लेते हैं काफी करारी सी हो चुकी है अच्छा क्रिस्प होने तक इने आप तलें और यदि थोड़ी सी भी सोफ्ट हो गई हो तो उसे और थोड़ी दर तलने दें जैसे साइड में रखके निकाल ले इसी तरह हम सभी बना लेंगे आप यदि इमर्ति गरम गरम निकाल रहे हैं तो चाशनी थोड़ी ठंडी कर ले चाशनी को गरम नहीं रखना इसलिए हमने चाशनी पहले से बना की रखी है कि अच्छी में हम यह मर्ति डाल देते हैं जो मेरे पहले खेपके निकाली है से मुद्ध हुए थाकि उच्छे सी चाशनी पीलें इसी तरह इसी सभी को डालते जाएंगे इननननीकाल लेंगे और दूसरी डाल देंगे तो यह देखिए अब हम इननने निकाल लेते हैं और दूसरी को डाल देंगे बहुत ज़्यादा देर इसको चाशनी में नहीं रहने कि अब देख सकते हैं इसका शेप इस ट्रिक के साथ आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी इमर्थी बना पाएंगे बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत आसानी से बन जाती है तो आप भी बनाएंगे जरूर बना इसी तरीके से बनाएंगे तो यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आप श्रम्जान अलाफ पीस